मुझे पर्सनली बहुत सारे मैसेजेस प्राप्त हो रहे थे पीएससी को लेकर, क्योंकि एकेडमी के ऊपर हम जो चीज़ें लेकर चलते हैं वो पीएससी से थोड़ी अलग होती है, है ना, जिसमें हम व्यापम से संबंधित एग्ज़ाम्स की तैयारी करते हैं। तो इन सभी प्रश्नों के जवाब देने के लिए मैंने एक वीडियो बनाने का प्रयास किया है। तो इसमें हम सारी बातों पर चर्चा करेंगे कि एमपीपीएससी की तैयारी कैसे शुरू की जाए, एमपीपीएससी के बारे में आ, किस प्रकार से आगे बढ़ा जाए, प्री मेंस इंटरव्यू किस प्रकार से इन चीज़ों को देखा जाए, इन सभी बातों को लेकर एक वीडियो मैंने बनाया है। इसमें हम एमपीपीएससी 2025 जो आगामी आने वाली है, क्योंकि अभी 24 का एग्ज़ाम हो चुका है प्रीलिम्स, अब मेंस उनका होगा, और उसके बाद आपका 2025 जो है उसके अंदर बहुत सारे एग्ज़ाम्स पीएससी आयोजित करवाने वाला है। तो पीएससी किस प्रकार से अपनी चीज़ों को आगे लेकर चलता है, इन सभी चीज़ों पर बात करेंगे। और अभी करंटली जो 2024 का मेंस होने वाला है, जिनका प्री हो चुका है, वो कैसे आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है, इन सभी बातों पर डिस्कस करेंगे। मैं क्यों बता रहा हूँ या मैं क्यों बताने लायक हूँ, ये आपको थंबनेल में दिख गया होगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, शुरू करते हैं क्लास को। प्री और मेंस की रणनीति पर चर्चा करेंगे, यानी कि मेंस अभी 2024 वाला और प्री 2025 का जो होने वाला है, किस प्रकार से आप आगे बढ़ सकते हो। कुछ पॉइंट मैंने ले लिए हैं जो लगातार स्टूडेंट्स के हमारे प्रश्न थे, उन प्रश्नों पर आधारित क्लास को हम आगे बढ़ाएंगे। पहला प्रश्न ये होगा कि नोटिफिकेशन 2025 का कब तक आ सकता है, उस पर मैं आपको बता दूंगा क्या संभावनाएं हैं। प्री और मेंस कैसे तैयारी की जाए या एक साथ तैयारी की जाए, अलग-अलग तैयारी की जाए, क्या अनुभव है सर आपका, इन सब बातों पर भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। इंटरव्यू की तैयारी क्या साथ की जा सकती है या प्री और मेंस के साथ इंटरव्यू भी हमें पढ़ना चाहिए, क्योंकि जब हम अलग-अलग लोगों से सुनते हैं जो सिलेक्टेड चयनित लोग हैं, तो वो लोग अपनी अलग-अलग स्ट्रेटजी बताते हैं, है ना। मैं भी यहाँ पे आपको ये कह दूँ कि मेरे द्वारा जो भी चीज़ें बताई जाएगी ये खुद के अनुभव से बताई जा रही हैं। इसमें आपकी जो स्थिति है वो अलग हो सकती है, क्योंकि हो सकता है कि मेरी आदत दो घंटे पढ़ने की और आपकी आठ घंटे पढ़ने की हो, है ना। तो अलग-अलग चीज़ें हो सकती हैं। किसी का ऑनलाइन पढ़ने का ज़्यादा वो रहता है तो वो ऑनलाइन कोर्सेज से पढ़ता है, किसी को किताबों से ज़्यादा प्रेम होता है तो वो किताबों से पढ़ता है, किसी को नोट्स से ज़्यादा प्रेम होता है तो वो नोट्स से पढ़ता है, ठीक है। इंटरव्यू की बात करेंगे। 2024 मेंस की रणनीति पर विशेषली ये वीडियो आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो 2024 मेंस रणनीति, बुक लिस्ट की बात कर दूंगा कि मैंने कौन-कौन सी बुक लिस्ट को पढ़ा था, किस प्रकार आगे बढ़ा था, जिसकी वजह से मैं आ, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के अंदर इंटरव्यू के लिए गया था, ठीक है। ये सारी बातें आज अपन करने वाले हैं। कोचिंग के बारे में भी बात करेंगे, कोचिंग जरूरी है या नहीं, अगर है तो कैसे की जाए और अगर नहीं तो फिर क्या ऑप्शंस हमारे पास है, ठीक है। मेंस के आंसर राइटिंग के लिए क्या करा था सर आपने, तो इसका भी मैं उत्तर आपको दूंगा। ये सारे प्रश्न मेरे रहेंगे, एक एक करके इनको सॉल्व करते हैं अपन। पहला प्रश्न ये है कि नोटिफिकेशन कब तक आएगा। तो नोटिफिकेशन अगर आप पीएससी से जुड़े हुए अभ्यर्थी हैं तो आपको एक बात ध्यान होगी कि पीएससी हमेशा अपना नोटिफिकेशन साल के अंत में जारी करता है, यानी कि 24 जो चल रहा है आपका, इसका जो दिसंबर महीना आएगा उसकी जो 31 तारीख आएगी उसके पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। आप बिना चिंता के उसको देखिए, ठीक है। यानी कि आपको नोटिफिकेशन मिलेगा दिसंबर 2024 के अंदर 2025 की परीक्षा के लिए। अभी सर जो पीएससी हुआ था वो कौन सा था, तो वो 2024 का था, जिसका नोटिफिकेशन दिसंबर 2023 में आया था, ठीक है। पेपर हुआ था पहले, लेकिन डेट आगे बढ़ाई गई थी, तो इसलिए पेपर अभी जून में हुआ है, ठीक है। चलिए, तो नोटिफिकेशन दिसंबर 2024 तक आ जाएगा विज्ञापन इसका, इसकी तैयारी आप जारी रखिए। प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सबकी बात करेंगे। परीक्षा संभवतः मार्च तक आयोजित करवाई जाएगी, है ना। तो दिसंबर में नोटिफिकेशन आता है तो लगभग तीन महीने का समय आपको दिया जाता है। तो ये तो हो गई नोटिफिकेशन की बात। आगे बढ़ते हैं, प्री करे या मेंस। तो देखो दो तरह के विद्यार्थी हो सकते हैं। पहले वो लोग हो सकते हैं जिन्होंने पहले प्रीलिम्स दे रखा है या जिनका पहले प्रीलिम्स निकला हुआ है, ठीक है, या जो बार बार मेंस ही देते हैं, है ना। तो ऐसी भी एक कैटेगरी होती है और ऐसे बच्चों की संख्या भी लगातार बहुत ज़्यादा होती है, कम नहीं है, है ना। तो आप मेरी ही नज़र में आप देख लीजिए तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनकी संख्या लगातार बढ़ रही है जो केवल मेंस दे रहे हैं, है ना। तो प्री पे फोकस नहीं करते क्योंकि ऑलरेडी उनका प्री इतना अच्छा होता है कि चार पाँच दिन पढ़ते हैं, प्री निकल जाता है, है ना। अपनी अकेडमी पे ही देख लीजिए, अजय सर हैं, मैं खुद हूँ, है ना। तो आप सबको ये पता होगा कि लगातार मेंस भी बहुत सारे स्टूडेंट्स देते रहते हैं। तो प्री और मेंस की बात करें तो वो लोग जो पहली बार दे रहे हैं या पहली बार प्रयास कर रहे हैं, प्री पर विशेष फोकस रखें, क्योंकि प्री एक ऐसी चीज़ होती है दोस्तों जो आपको बाहर भी कर सकती है। कहने का मतलब ये है कि यहाँ किस्मत कनेक्शन चलता है, ठीक है। मैजिक कह सकते हो आप इसको, आप इसको किस्मत कनेक्शन कह सकते हो कि यहाँ पर अगर आपको एंट्री करनी है पीएससी की लाइन में तो प्री निकलना बहुत जरूरी है। अगर प्री में ही आप बाहर हो गए तो अंदर जा ही नहीं सकते, है ना। तो प्री पर विशेष फोकस करना है और कब फोकस करना है, जब आप विशेष रूप से इसकी तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तो मेंस और प्री आपको साथ लेकर तब चलना है जब आप थोड़ा से अनुभवी हो जाए। बाकी अभी प्री पर फोकस करना है। अभी जैसे कि कहने का मतलब ये कि जब आप पढ़े तो प्री के तथ्यों को विशेष रूप से अंडरलाइन करें, ध्यान रखें, क्योंकि प्री के इफेक्ट आते हैं। मैं बुक भी बता दूंगा कौन कौन सी बुक का आप प्रयोग कर सकते हो इसके अंदर। प्री मेंस दोनों साथ में वो लोग कर सकते हैं जिनको पहले से अनुभव है, है ना। नहीं तो पता चले कि भाई आज शुरू की है और सर ने बोल दिया कि मेंस करो, तो अब पता ही नहीं है मेंस होता क्या है, है ना। तो सिलेबस क्या है इसके अते पते नहीं है।
तो शुरुआत में बेसिक्स फाउंडेशंस जो होते हैं वो आपको कंप्लीट होना चाहिए, उसके बाद तैयारी आप शुरू करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। इसमें मैंने लिख दिया है कि जो अभ्यर्थी पहली बार शुरू कर रहे हैं प्री पर फोकस विशेष रूप से रखें और नोट्स जो होंगे वो आपको बनाना पड़ेगा यार, बिना नोट्स के चयन नहीं होगा, ये मैं फिर आपसे कह रहा हूँ। नोट्स बहुत कंपलसरी हैं। नोट्स इसलिए कंपलसरी होते हैं क्योंकि मैं आपको मेंस के बारे में बताऊं तो जब मैंने मेंस दिए थे दो दो बार, तो मेंस लगातार होते हैं, बीच में गैप नहीं होता है, ये आपको पता होगा। तो क्या होता है कि मान लीजिए आज आपका पहला प्रश्न पत्र सॉल्व हुआ, कल सेकंड प्रश्न पत्र है, तो बीच में गैप नहीं रहेगा। आप पेपर सॉल्व करके घर आए, आपने नाश्ता किया, खाना खाया, अगले दिन फिर से पेपर है। और ये जो स्थिति होती है छः दिन की, ये बहुत भयावह स्थिति होती है, जो पीएससी से जुड़े लोग हैं उनको पता होगा। मेंटली डिप्रेस्ड हो सकता है व्यक्ति, मेंटली टॉर्चर कह सकते हैं इसको, क्योंकि यहाँ पर अगर आपने रिवीजन नहीं किया तो आपका पेपर हंड्रेड परसेंट बिगड़ सकता है, है ना, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो नोट्स बहुत ज़रूरी इसलिए ज़रूरी है कि मान लीजिए आज एक पेपर संपन्न हुआ, अगले दिन सेकंड पेपर है, तो कम से कम आप तीन चार घंटे के अंदर उस सेकंड वाले पेपर का रिविजन कर लेंगे। ध्यान रखें, आप पूरे साल जो चीज़ें पढ़ते हैं वो याद रहे न रहे, लेकिन आपने अगर रिवीजन उन चार घंटों में किया वो चीज़ डेफिनेटली आपको याद रहेगी और आप उसको आंसर के अंदर फ्रेम करके लिख कर आएंगे, जिससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। ठीक है, तो नोट्स बनाना है और हंड्रेड परसेंट बनाना, बिना नोट्स के मेंस नहीं निकलेगा। ये आप किसी से भी पूछ सकते हैं, सिलेक्टेड लोगों से पूछ सकते हैं, इंटरव्यू दिए उनसे पूछ सकते हैं, मैं खुद आपको बता रहा हूँ। तो आप लोग इस पर विश्वास करें, बिना नोट्स के सिलेक्शन नहीं होता है। ठीक है, खुद के नोट्स, ठीक है, किसी कोचिंग के ले आइए आप नोट्स, उसमें अंडरलाइन कर लीजिए, कुछ भी कीजिए, पर आप ऐसा आपके पास कुछ हो जिसको आप तीन चार घंटे में आपके पेपर को रिवाइज आप कर लें। ठीक है, इंटरव्यू तो इंटरव्यू अभी छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, प्री मेंस हो जाए उसके बाद पर्याप्त समय आपके पास रहेगा, आप इंटरव्यू की तैयारी कीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो बिना टेंशन के इंटरव्यू की तैयारी अभी नहीं करना है, कोई दिक्कत नहीं है। प्री कीजिए, मेंस कीजिए, उसके बाद पर्याप्त समय होगा तो इंटरव्यू पर बात भी करेंगे अपन। चलिए, बहुत बेसिक सी बात होती है इंटरव्यू के अंदर। चलिए 2024 के मेंस की रणनीति पर बात करते हैं। विशेष रूप से वीडियो मैंने इसीलिए शूट किया था कि मैं 2024 के रणनीति पर बात करूं, मेंस की रणनीति पर बात करूं कि मेरी क्या रणनीति रही थी। और अभी स्कोर कार्ड तो नहीं आया है क्योंकि आप सबको पता होगा <coughs> फाइनल स्कोर कार्ड्स जो मेंस के हैं वो नहीं आ पा रहे हैं, तो मेंस के नंबर अभी नहीं पता चल पाते। ठीक है, तो मेंस की रणनीति क्या होगी जिसमें अच्छे से अच्छे नंबर आप ला सकते हो, तो चार पांच पॉइंट मेंस के लिए मेरे हैं जो मैंने फॉलो किए हैं, आप उसको देख सकते हैं। पहली बात तो आपको 2014 से लगा के 2023 तक के सभी जो प्रश्न पत्र हैं, ठीक है, यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जिसे आप कह सकते हो, इन प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कहाँ मिलेंगे आपको? पीएससी की वेबसाइट पर भी मिल जाते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। और रही बात दूसरी, तो बहुत सारी मार्केट में बुक्स आ गई, जैसे निर्माण वगैरह की बुक्स आ गई, जो मेंस के क्वेश्चंस को सॉल्यूशन के साथ प्रोवाइड करवाते हैं। तो 2014 से लगा के 2023 तक के प्रश्न अगर आप दोस्तों सोल्व करते हैं तो 101% आपको इससे बेनिफिट होता है। क्या होता है कि पीएससी का जो सिलेबस है वो लगातार चेंज हो रहा है। 2019 में अलग सिलेबस था, 2020 में फिर सिलेबस चेंज हुआ और 2021 के अंदर सिलेबस पुनः चेंज कर दिया गया, यानी कि तीन बार सिलेबस को बदला गया है। तो रणनीति अलग-अलग हो सकती है। पहले सिलेबस के अंदर विश्व इतिहास के टॉपिक्स आते थे, इंग्लैंड की क्रांति, अमेरिका की क्रांति, इस प्रकार के टॉपिक्स आते थे। जब हम उसमें आए, सेकंड में आए, तो उसमें भी बहुत सारे बदलाव किए गए। और अब तीसरे फेज में अगर हम आते हैं इसके सिलेबस के, तो इसमें उद्यमिता जैसे बहुत सारे टॉपिक, समाजवाद और ऐसे टॉपिक्स जोड़े गए हैं। तो मेंस की अगर बात करें तो फिर पाठ्यक्रम का आपको गहन अध्ययन होना चाहिए, यानी कि सिलेबस कंठस्थ आपको होना चाहिए, सिलेबस याद आपको होना चाहिए, ये मैं कहूँगा, क्योंकि सिलेबस के बाहर चीज़ें नहीं पूछी जाएगी। एक बात ध्यान रखिएगा, पीएससी कभी भी अपने पाठ्यक्रम के बाहर चीज़ों को नहीं पूछेगा, ये आप विश्वास मानिए। जो लाइन सिलेबस के अंदर लिखी गई है उस एक एक लाइन का नोट्स आपके पास हो, उस एक एक लाइन से प्रश्न बनाया जा सकता है। मैं अभी एग्जाम्पल्स भी दूंगा कि किस प्रकार प्रश्न पूछे जा सकते हैं, सिलेबस को कैसे पढ़ा जाए, डिकोड कैसे किया जाए। सिलेबस पढ़ना अलग बात होती है, सिलेबस को डिकोड करना अलग बात होती है। और मैं आपको पूरे छः पेपर के अंदर ऐसी बहुत सारी चीज़ें बताऊंगा जो आपको ये बताएगी कि सिलेक्शन कैसे होता है, ठीक है। मतलब कुछ ऐसे सीधी सीधी यूनिट है जो आप एक दिन में पढ़ सकते हैं, खत्म कर सकते हैं और वहां से पूरे नंबर आ सकते हैं। तो ऐसी यूनिट्स भी मैं आपको बताऊंगा। एक ऐसी यूनिट्स आपको मिलेगी जिसमें आप 20 दिन भी दे दोगे तो वो यूनिट कंप्लीट नहीं होगी और वहां पे प्रश्नों की संख्या कम होगी, है ना। कुछ ऐसी यूनिट्स होगी जो एक दिन या दो दिन की हैं और इसमें आपको ठीक ठाक नंबर मिल जाएंगे। तो सिलेबस में वो चीज़ों को पहचानना पड़ेगा कि कौन सी ज़्यादा नंबर दिलवा पाएगी, कौन सी कम। और ऐसा पता कब चलेगा? जब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और हमको एक आइडिया लग जाएगा कि किस प्रकार से प्रश्नों की प्रकृति रही है। पाठ्यक्रम से बाहर प्रश्न नहीं आएंगे, मैं फिर आपसे कह रहा हूं, एक भी प्रश्न आपके पाठ्यक्रम के बाहर का नहीं पूछेगा पीएससी, या आप विश्वास मानिए, ठीक है। उसके बाद लिखित अभ्यास आपको काफ़ी करना पड़ेगा। अगर आप पीएससी को क्रैक करना चाहते हैं तो इसके अंदर सक्सेस पाने का या फिर इंटरव्यू तक जाने का, इंटरव्यू के बाद फाइनल सिलेक्शन लेने का एक ही रास्ता है और वो है निरंतर लिखित अभ्यास। अगर मैं आपको कहूँ कि आज आप पीएससी की तैयारी शुरू करते हैं और आज से ही मैं आपसे कह दूं कि भाई आपको रिटर्न प्रैक्टिस करना है, तो आप थोड़े संकोच में पड़ जाएंगे कि सर रिटर्न प्रैक्टिस होती कैसे है, क्योंकि मैं भी जब शुरुआत में था तो मुझे भी समझ नहीं आता था कि कैसे किया जा सकता है ये सब। जैसे जैसे आप आगे बढ़े, बेसिक आपके कंप्लीट हो, फिर आप कोशिश कीजिए कि एक आप वो लेकर, एक पेज लेकर, एक पेन लेकर उसको लिखें। जैसे आपने मालवा का पठार पढ़ा तो मालवा का पठार कहाँ है, उसकी स्थिति क्या है, इस बारे में अपन कम से कम पचास वर्ड, पचास शब्द लिख ले, है ना। तो चाहे कैसा भी लिखें, बकवास लिखें, बेकार लिखें, राइटिंग सही नहीं, कोई दिक्कत नहीं, कौन चेक कर रहा है, आप ही चेक कर रहे हैं। उसमें आप देखिएगा आपने सही क्या लिखा है, गलत तो ठीक है पर सही लिखा क्या है। आ गई बात समझ में। ऐसे ऐसे आप निरंतर अभ्यास करोगे तो आपको हो जाएगा। और दूसरी बात यह है कि पीएससी का जो पूरा वो है शेड्यूल है, उस शेड्यूल के अनुसार आपको काम करना है। और दूसरी बात, पीएससी की जो बुक होती है, कॉपी होती है मेंस की, उसमें प्रश्न छपा हुआ होता है। आपको अगर नहीं पता हो तो पीएससी की आप वेबसाइट पे जाइएगा, आपको वहां पे जैसे मान लीजिए यहाँ ऊपर लिखा है प्रश्न, मालवा के पठार की चर्चा कीजिए, मालवा के पठार के बारे में विस्तार से बताइए, तो नीचे आपको गैप मिलेगी ऐसे लाइनिंग वाली, वहीं पे आपको लिखना है, उससे ज्यादा नहीं लिखना है, ठीक है। इसके बारे में भी मैं आपको बता रहा हूँ, ये चीजें ध्यान रखना। राइटिंग आपकी जो हो, सर क्या राइटिंग बहुत बेकार होती तो नंबर कटते हैं या बहुत अच्छी होती तो नंबर ज़्यादा मिल जाते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। राइटिंग ऐसी हो जो सामने वाला पढ़ सके। एक बात ध्यान रखना, पीएससी की कॉपी ऑनलाइन चेक होती है। ऑनलाइन इन द सेंस क्या कि कॉपी को पहले फोटो खींचा जाएगा, स्कैन किया जाएगा और कंप्यूटर पर डाल दिया जाएगा। फिर जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ना, जैसे मैं ये लाइन खींच रहा हूँ, जैसे ये मान लीजिए कि आपकी ये आपका प्रश्न है और ये नीचे वाले आपके उत्तर है, ठीक है। तो कोई भी जो कॉपी चेकिंग चेकर होगा वो इस प्रकार से चेक करेगा। मान लीजिए ये प्रश्न हुआ और ये इनके उत्तर हुए, तो ऐसे चेक करेगा, ऐसे ऐसे, और आपका ये ठीक ठाक आंसर रहा तो वो यहाँ पे मार्किंग कर देगा। आ गई बात समझ में? तो कंप्यूटर पे ऐसे कॉपी चेकिंग्स होगी। अब प्रश्न आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना है, पेपर में जितने भी प्रश्न आएंगे वो आपको पूरी तरह से करना है, सॉल्व करना है। और जब आप पूरा पेपर ही सॉल्व कर देंगे और आपने अगर एवरेज आंसर भी करे हैं तो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, आप निश्चिंत रहिएगा। अगर आपने एक भी प्रश्न छोड़ा किसी भी पेपर में तो ये आपके लिए दुखदाई हो सकता है। मान लीजिए थोड़े बहुत छूटते हैं प्रश्न, छोटे प्रश्न अक्सर छूट जाते हैं, जो थ्री मार्कर होते हैं वो वन लाइनर होते हैं और ये नहीं बन पाते हैं, क्योंकि थ्री लाइनर में क्या होता है, कुछ भी पूछ लेगा वो आपसे और फिर आप आंसर नहीं कर पाएंगे, है ना। तो ये सबके साथ होता है, चार पांच प्रश्न सबके छूटते हैं तो उसमें दिक्कत नहीं है। जो आपके बाद वाले हैं, जैसे जो मिड आपके मीडियम रेंज वाले क्वेश्चन है या लॉन्ग वाले आंसर है, वो आपको नहीं छोड़ना है। थ्री मार्कर, टू मार्कर, आजकल टू मार्कर आ गए, तो टू मार्कर अगर छूटे तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, उसमें कोई गल नहीं है, ठीक है। बाकी बड़े क्वेश्चंस और मीडियम जो क्वेश्चंस रेंज के हैं वो आपसे नहीं छूटने चाहिए। मैं इसलिए ऐसा कह रहा हूँ कि मान लो दोस्तों आपने दो क्वेश्चन एक पेपर में छोड़े, खंड ब एक पेपर में दो खंड होते हैं, part A part B. Part A में आपने दो छोड़े, पार्ट बी में आपने दो छोड़ दिए, तो आपके चार क्वेश्चन छूट गए। ऐसे ही आपने पेपर सेकंड में चार छोड़ दिए, यानी कि मान लीजिए एक क्वेश्चन पाँच नंबर का था तो एक पेपर में आपने बीस नंबर का छोड़ दिया, पार्ट ए में बीस, पार्ट बी में बीस, या मान लो कि दस नंबर का भी छोड़ा तो चालीस से पचास नंबर का आपका डिफरेंस आ जाएगा। और चालीस से पचास में से कम से कम आप पच्चीस तो ला सकते थे उसमें, अगर आपने लिखा होगा, कुछ भी लिखा होगा तो बीस तो मिलेंगे। तो वो बीस नंबर आपको मेंस से बाहर कर सकते हैं, इंटरव्यू से बाहर कर सकते हैं, या फिर फाइनल सिलेक्शन से बाहर कर सकते हैं। तो एक बात ध्यान रखना कि सिलेबस के अंदर सारी चीज़ों को पढ़ने के बाद प्रैक्टिस, राइटिंग स्पीड इतनी हो जाए कि प्रश्न तय समय सीमा के अंदर पूरा हो जाए, प्रश्न पत्र पूरा हो जाए और आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। क्योंकि जब मैंने पहला मेंस अपना दिया था तो मेरे बहुत सारे प्रश्न छूट गए थे, जो जिसका सबसे बड़ा कारण था कि उस टाइम मेरा मेंस नहीं हो पाया था। सेकेंड बार में फिर मेरा मेंस हुआ तो उस समय मेरा पेपर पूरा कंप्लीट हो गया था, ठीक है। तो पूरा पेपर जब हमारा कंप्लीट हुआ तो इंटरव्यू कॉल आपके सामने है। तो बस कहने का मतलब ये है कि प्रश्न को नहीं छोड़ना है किसी भी कंडीशन। आप सोच रहे होंगे सर नहीं आए तो क्या करें, है ना, ऐसा भी होता है। तो ऐसे भी बहुत सारे प्रश्न आते हैं। जैसे कि मैं बात करूं, जब हमारा पेपर था तो एक संस्कृति के बारे में पूछा गया था, शायद 2020 के पेपर में आहाड़ संस्कृति करके कुछ प्रश्न आया था जो किसी को नहीं पता था, कुछ ही लोगों को पता होगा। तो ऐसे प्रश्न छोड़े जा सकते हैं। लेकिन पूछा कि मालवा का पठार के बारे में बताइए, तो आप यकीन मानिए पीएससी के अंदर जो बच्चा बैठा है मेंस देने के लिए, उसमें से उसमें से 97% स्टूडेंट उस प्रश्न का उत्तर करेगा और लिख कर आएगा। आप उस 3% बच्चे में आ जाओगे जिसने उस आंसर नहीं दिया है, ठीक है। ऐसी कोई चीज पूछे जो केवल 3% बच्चों को आ रही है, 97 को नहीं आ रही, तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। सरल सी चीज पूछी और पूछ लिया कि बताओ एक शब्द में नर्मदा का उद्गम स्थान कहाँ है, ऐसा प्रश्न आ सकता है, है ना। इसमें आप ये मत सोचिए सर इतना सरल नहीं आएगा, नहीं सर, इतना सरल प्रश्न पूछा जा सकता है। जैसे मैं एग्जाम्पल आपको दूं तो उन्होंने क्वेश्चन पूछा कबीर और क्वेश्चन मार्क लगा दिया पीछे, तो फिर आपको बताना है। आगे बात समझ में। 2020 में हमसे पूछा कि बताओ नर्मदा और ताप्ती दोनों सबसे पास में कहाँ होती है। अब आपको दोनों नदियों के बारे में पता है कि दोनों नदियां अलग अलग जाती है और दोनों समुद्र में मिलती है अरब सागर के अंदर जाके। तो अब यहाँ दिक्कत क्या है? दिक्कत ये है कि हमें पता होना चाहिए कि दोनों नदी लगभग पास में कहाँ चली जाएगी। भाई दोनों सेपरेटली अलग अलग जाती है समुद्र के अंदर, लेकिन कहीं ना कहीं ये दोनों की दूरी जो होगी पास में होगी, कम होगी। यही प्रश्न पूछा था, तीन नंबर का प्रश्न था। एक शब्द में अगर आप लिख देते कि सर ये यहाँ पर पास में होती है तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे। अगर उन्होंने पूछा कि बताइए किसी का नाम दे दिया, किसी राइटर का नाम दे दिया और आपसे पूछा कि बताओ इनकी दो रचनाएं कौन सी है, और आपने दो रचना लिखी तो आपको पूरा नंबर मिलेगा। आ गई बात समझ में? तो ये जो पूछा है उसका आंसर देना है, ये भी मैं यहाँ पे पॉइंट में आपको बताऊंगा। जितना पूछा उसका जवाब दीजिए, डेढ़ अक्कल ना लगाइए। ये पीएससी का सीधा सा हिसाब है, है ना। वो आपको मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि आप अगर उसने सुभद्रा कुमारी चौहान की दो रचनाएं आपसे पूछी और आप पांच लिख देंगे तो वो आपको पांच नंबर नहीं देगा, वो आपको उतने ही नंबर देगा जितने उसने देना है। आ गई बात। अब वो पांच रचना लिख, लिखने के चक्कर में आपका वेस्ट हो जाएगा टाइम। आ गई बात समझ में। उसने पूछा है किसी चीज के पांच पॉइंट दीजिए, आप सात दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आप बारह लिखने गए तो वही टाइम आपका दूसरे प्रश्न में कम पड़ जाना है, और जैसे ही वो टाइम कम पड़ेगा आपका काम हो जाएगा। समझ गए ना मेरी बात को? तो डेढ़ अक्कल नहीं लगाना, जो पूछा वही बताना है, है ना। ये पीएससी के अंदर आप इसको एक गोल्डन रूल मान सकते हैं कि जो पूछा यार तीन लाइन लिखिए, स्पेस तीन लाइन का है तो जबरदस्ती चार लाइन में नहीं ठूसना उसको, है ना। पीएससी की गाइडलाइन अगर आप देखेंगे कॉपी चेकिंग की, तो उसमें स्पष्ट लिखा है शब्द सीमा का विशेष ध्यान रखा जाए। अगर शब्द सीमा के ऊपर लिखने का प्रयास किया तो नंबर काटे जाएंगे, ये पीएससी ने खुद लिख के दिया है, है ना। और आप ये सोच रहे हो कि भाई दसवीं बारहवीं का पेपर हो रहा है और हम जो है ज़्यादा लिख देंगे तो नंबर मिल जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होना, नंबर उल्टे कट जाएंगे, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, डेढ़ अक्कल नहीं लगाना है। शब्द सीमा का विशेष ध्यान रखना है। सभी यूनिट्स के संक्षिप्त और सारगर्भित नोट्स आपके पास होने चाहिए। अगर मेंस 2024 की आप तैयारी कर रहे हैं तो सारगर्भित नोट्स आपके पास हो, संक्षिप्त नोट्स हो, हर टॉपिक के नोट्स हो। कैसे नोट्स बनाए जाते हैं तो मैं आपको उसमें बता दूंगा किस प्रकार से नोट्स, या फिर टेलीग्राम पे मैं डाल दूंगा। टेलीग्राम हमारा perfection academy का है, वहाँ आप जुड़ सकते हैं, तो उस पर भी मैं नोट्स अपने शेयर कर दूंगा। अब दूसरी बात यह है कि सारगर्भित नोट्स जो होते हैं वो कैसे बनाए सर? क्या पूरा इतिहास है तो पूरा इतिहास लिखे? नहीं सर, सिलेबस में जो लाइन लिखी है उस लाइन के हिसाब से आपको नोट्स बनाना है। मैं अभी आपको बता दूंगा कि किस प्रकार से आप इसके नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। अब देखो आगे, रिवीजन और लिखने का अभ्यास आपको तेज गति से करना है, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास करना है तो ज़्यादा से ज़्यादा स्पीड बढ़ेगी। देखो सीधा सा संबंध होता है रिवीजन से स्पीड का। जैसे मान लो मुझे कोई पूछेगा कि मालवा के पठार के बारे में बताइए, तो मुझे एक से डेढ़ मिनट नहीं लगेगा और मैं कम से कम सत्तर अस्सी शब्द उस पर लिख दूंगा। क्यों? क्योंकि मुझे पता है कि मालवा का पठार क्या है, सब पता है, तो स्पीड अच्छी रहेगी। अब मान लो कोई चीज़ आपको पता ही नहीं और आपको कहे कि भाई फटाफट लिख, तो तुम्हें सोचने में टाइम लगेगा ना। इसलिए मैं कह रहा हूँ रिविजन ज़्यादा तो स्पीड ज़्यादा, जितनी अच्छी पढ़ाई उतनी ज़्यादा स्पीड ऑटोमेटिकली बनेगी।
अगर आपको प्रश्न का उत्तर पता है तो आपके हाथ जल्दी चलेंगे, आपको प्रश्न का उत्तर नहीं पता है तो आपका टाइम सोचने में चला जाएगा। इसलिए इस चीज़ से बचने के लिए रिवीजन कंपलसरी है और रिवीजन करना पड़ेगा। रिवीजन बिना उद्धार नहीं है, नोट्स के बिना उद्धार नहीं है, चाहे आपको बात कैसी भी लगे। आपको ऐसे तीस मार्क हाँ मिल जाएंगे जो कहेंगे नोट्स की जरूरत नहीं है, मैंने तो ऐसे ही पहली बार में फोड़ दिया या फिर मैंने ऐसे कर दिया। नहीं सर, नोट्स चाहिएंगे और हंड्रेड परसेंट चाहिए, बिना नोट्स के काम नहीं होना है। नोट्स अपने खुद के बनाने हैं, पॉइंट टू पॉइंट बनाने हैं, कहानी नहीं लिखनी है कि मालवा का पठार पूरा है तो पूरा का पूरा पचास शब्द पचास शब्द में छाप दिया। की पॉइंट लिखना है, सिनॉप्सिस आप कह सकते हो उसको, की पॉइंट्स में आपको चीजों को आगे बेहतर ढंग से करना है। जैसे मैं कुछ सिलेबस यहाँ पे बता रहा हूँ आपको, तो आपको पूरा पाठ्यक्रम जब आप अध्ययन करेंगे, पूरा पाठ्यक्रम पढ़ेंगे, तो उस पाठ्यक्रम के अंदर कुछ चीजें निकल कर आपके सामने आएगी। उस पाठ्यक्रम के अंदर आपको क्या चीजें मिलेगी, उस पाठ्यक्रम के अंदर आपको चीजें मिलेगी कि किस प्रकार से कुछ यूनिट्स ऐसी हैं जो कम मेहनत में ज्यादा नंबर दिलवा सकती है। तो ऐसी लगभग 20 यूनिट्स आपको पूरे छह पेपर तक मिलने वाली है। तो इन 20 यूनिट्स के अंदर कुछ एग्जाम्पल्स के रूप में मैंने यूनिट्स यहाँ पे दे दी हैं। जैसे आप पेपर फर्स्ट इतिहास का खोलेंगे तो पेपर आपको पता ही है ना, पेपर एक में दो पार्ट होंगे, पार्ट ए होता है एक पार्ट बी होता है ना। ये मेरे पास पेन नहीं है तो मैं माउस से ही कर रहा हूँ, इसलिए मेरी थोड़ी सी राइटिंग बिगड़ रही है। आप इसको बी मान लें, ए और बी, ठीक है। तो पेपर ए और पेपर फर्स्ट के अंदर पार्ट ए जो है उस पार्ट ए में इकाई नंबर चार, इकाई नंबर चार जो है वो आप ध्यान रखना। हाँ, एक बात और मैं यहाँ पे ध्यान दिला दूं आपको कि आपको एमपी जीके नहीं भूलना है। एमपी जीके का गहन अध्ययन आपके पास चाहिए। आप उसके लिए किसी भी बुक्स का यूज कर सकते हो, किसी भी नोट्स का यूज कर सकते हो, कोचिंग के नोट्स का यूज कर सकते हो। एमपी पीएससी के अंदर बिना एमपी के उद्धार नहीं होगा, प्री हो चाहे मेंस हो। प्री में इस बार 45 से ज्यादा प्रश्न पूछे गए 2024 में एमपी के। मेंस के अंदर लगभग आपको मान के चलिएगा 300 से 350 नंबर के सभी पेपर्स में मिला के प्रश्न आपको एमपी के ही मिलेंगे। और एमपी अगर आपका मजबूत है तो आप बहुत अच्छा स्कोर कर पाएंगे, ठीक है। गणतंत्र के रूप में भारत का उदय, राज्यों का पुनर्गठन, मध्य प्रदेश राज्य का गठन, स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात की प्रमुख घटनाएं। तो इसका एक संक्षिप्त नोट्स आपके पास हो, ताकि यहाँ से मान लीजिए प्रश्न बना, मान लीजिए यहाँ से क्या प्रश्न बन सकता है। ये ऐसी यूनिट्स में बता रहा हूं जो कम समय में आप तैयार कर सकते हो। ऐसी यूनिट्स आप ढूंढ लीजिए, मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा नाम उनके, कौन कौन सी ऐसी यूनिट्स है जो कम समय में तैयार हो जाएगी और मेंस बहुत अच्छा आपका जा सकता है। जैसे मैं कहूँ प्राचीन इतिहास तो बहुत बड़ा है, कब पढ़ोगे कब क्या करोगे, तो पहले उन यूनिट्स को सिलेक्ट कर लो जहां से ज्यादा नंबर आ जाए। जैसे यहाँ लिखा है गणतंत्र के रूप में भारत का उदय, राज्यों का पुनर्गठन, मध्य प्रदेश राज्य के रूप में गठन, स्वतंत्रता पश्चात, यहीं से एक प्रश्न बनाया जा सकता है। सीधा सा अगर उसको कुछ भी नहीं करना होगा तो वो सीधा पूछेगा कि मध्य प्रदेश के पुनर्गठन पर टिप्पणी कीजिए। ठीक है, सीधा प्रश्न बन सकता है यहाँ से पहली लाइन से, और ये ऐसा प्रश्न होगा जिसका आंसर सबको ही देगा। तो इसके एक सारगर्भित नोट्स आपके पास होंगे तो आप दो मिनट के अंदर सौ शब्द लिख सकते हैं, तीन मिनट लग जाएंगे आपको, लेकिन आप बेस्ट आंसर लिख पाएंगे। ठीक है, फिर देखिए भारतीय संस्कृति विरासत मध्य प्रदेश के विशेष संदर्भ में पढ़ना है। ठीक है, मध्य प्रदेश का कल्चर प्राचीन काल से आधुनिक काल तक विभिन्न कला, प्रारूप, साहित्य, पर्व, उत्सव, वास्तुकला के प्रमुख पक्ष है। यहाँ से सीधा प्रश्न क्या पूछेगा वो, वो पूछेगा बताइए मध्य प्रदेश में कौन कौन से पर्व मनाए जाते हैं और किस किस क्षेत्र में मनाए जाते हैं। सीधा प्रश्न आ सकता है। वास्तुकला दे रखा है तो आपसे पूछ सकता है कि खजुराहो स्थापत्य कला के बारे में टिप्पणी कीजिए 200 शब्दों में, 150 शब्दों में, जो भी वहां पे लिमिट होगी। आ गई बात समझ में। तो कला, साहित्य, पर्व, इन पर जैसे खजुराहो है तो खजुराहो पर आपके पास 100 शब्द का एक नोट्स बना हुआ होना चाहिए, ताकि गलती से या आपकी किस्मत सही रही और वही आ गया खजुराहो पर टिप्पणी कीजिए, तो फिर आप क्या करोगे, दूसरों को मुंह नहीं देखना है फिर, है ना। फिर आप हंड्रेड परसेंट मानिएगा कि अपना सिलेक्शन नहीं होना है। जब मान लीजिए खजुराहो प्रश्न आया और अपने को नहीं आ रहा है उत्तर लिखते, तो मान लीजिएगा कि अपन पीएससी के लिए नहीं बने, क्योंकि खजुराहो एक ऐसा टॉपिक है जो मध्य प्रदेश पीएससी के हर अभ्यर्थी के दिलो दिमाग में होना चाहिए। सांची है, खजुराहो है, भीमबेटका है, मध्य प्रदेश का पर्यटन है, मध्य प्रदेश की जनजातियां हैं, ये मध्य प्रदेश का गर्व है। और मध्य प्रदेश में पीएससी यहाँ से बहुत सारे प्रश्न बनाती है। देखो नीचे अगला क्वेश्चन देखो, मध्य प्रदेश विश्व धरोहर स्थल एवं पर्यटन, सीधा प्रश्न बन सकता है। क्या पूछेगा कि यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में मध्य प्रदेश के कितने स्थान शामिल है, तीन नंबर में पूछ सकता है, दो नंबर में पूछ सकता है। पूछ सकता है मध्य प्रदेश विश्व धरोहर स्थल में कौन कौन से जगह शामिल हैं, उनका विस्तार से वर्णन कीजिए, तो फिर तो उत्तर बताना पड़ेगा ना। आ गई बात समझ में। ये एग्जाम्पल्स मैं आपको दे रहा हूँ। ये यूनिट फोर है पेपर ए की, पार्ट ए की। अब इसी पेपर एक में यूनिट पांच भी है जिसमें पूरा एमपी है। मैं फिर कह रहा हूँ एमपी को हल्के में न ले, नहीं तो ये आपको सच में हल्के में ले लेगा, और अगर इसने आपको हल्के में ले लिया तो डेप्यूटी कलेक्टर तो दूर की बात है, आप हल्के के पटवारी भी नहीं बन पाएंगे। ठीक है, मध्य प्रदेश की प्रमुख रियासत है जिसमें गोंडवाना, बुंदेली, बघेली, होलकर, सिंधिया, इनके संपूर्ण नोट्स आपको मिल जाएंगे हमारे अकेडमी के यूट्यूब चैनल पर। फ्री में पढ़ा रखा है मैंने। आप मेरे नाम से, विशाल सर नाम से सर्च करेंगे एमपीजी के, तो आपको गोंडवाना, बुंदेली, बघेली बिल्कुल कहानी की तरह सटीक तरीके से पढ़ाया गया, आप देख सकते हैं। यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है, जैसे पूछ लेगा बुंदेली रियासत के बारे में बताइए, बुंदेली रियासत कहाँ पे थी, या क्वेश्चन मार्क बुंदेली रियासत, बघेली रियासत, थ्री मार्कर टू मार्कर में भी पूछा जा सकता है। ये वो है जो कम समय में आप तैयार कर पाओगे, इसलिए मैं आपको इनको छांट के लेकर आया हूँ कि ये आप करिए। मध्य प्रदेश की जनजाति नायक के संघर्ष, दुर्गावती, रानी दुर्गावती के बारे में बहुत बार प्रश्न पूछा जा चुका है। रानी दुर्गावती पर टिप्पणी कीजिए, ऐसा ही आ गया तो उनका युद्ध किससे हुआ, क्या वहां पे स्थिति थी, ये सारा आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, बादल भोई, पेमा फालिया, ये एक एक नंबर में प्रश्न आ सकते हैं, मतलब दो दो मार्क जो दे रखा है। मान लीजिए गजन सिंह कोरकू आया, क्वेश्चन मार्क आ गया, तो आप उसका आंसर कर पाए। ठीक है, ये प्रश्न पत्र एक का खंड बी जिसमें भूगोल आता है, ठीक है। तो इसमें देखो ये कृषि और संसाधन है, तो मोटा अनाज, श्री अन्न पे हंड्रेड परसेंट प्रश्न आना है इस बार, ठीक है। मेंस के अंदर श्री अन्न क्या है या श्री अन्न क्वेश्चन मार्क आ सकता है थ्री मार्कर में। सिंचाई की तकनीकों के प्रकार आप देख लीजिए नोट्स के अंदर। आजकल टेलीग्राम का यूज़ कीजिए, टेलीग्राम पे बहुत सारे फ्री नोट्स हैं, उनमें पीडीएफ आते हैं, पीडीएफ से अपने नोट्स बना लीजिए, तो कंटेंट के लिए नहीं भटकना पड़ेगा। बाद में मैं बता दूंगा ये चीज़ें कहाँ से की जा सकती है। खाद्य सुरक्षा, हरित क्रांति, हरित क्रांति 2.0 पूछा जा सकता है कि हरित क्रांति 2.0 क्या थी, है ना, तो यहाँ से भी प्रश्न बनाए जा सकते हैं। ये वो यूनिट्स हैं जो काफ़ी सरल शब्दों में आप तैयार कर सकते हैं। एक और लास्ट में देखिए, जल संसाधन का संरक्षण संवर्धन, है ना, ये बढ़िया प्रश्न यहाँ से बन सकता है कि नदी जोड़ो परियोजना जो है उससे क्या स्थिति, या नदी जोड़ो परियोजना से हमारी भौगोलिक चीज़ों पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, या बायोडाइवर्सिटी पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, ये पूछा जा सकता है, ठीक है। राष्ट्रीय जल नीति क्या है, डेढ़ सौ शब्दों में बताइए, दो सौ शब्दों में, जो भी उसमें रेंज दे रखी होगी, प्रश्न यहाँ से पूछा जाएगा। यह एक एग्जाम्पल है। पेपर फर्स्ट का पार्ट बी और उसी के अंदर इकाई चार, आपदा एवं तकनीक। अभी हाल ही में जो आपदा आई उनके बारे में पूछा जा सकता है कि हाल ही में घटित हो रही आपदा है जिसमें हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर के अंदर बाढ़ आई थी, इन बाढ़ों को रोकने के क्या प्रयास किए जा सकते हैं और इन चीज़ों की पुनरावृत्ति नहीं हो इसलिए क्या-क्या प्रयास किए जा सकते हैं, आपके सुझाव भी आप दीजिए। ऐसे प्रश्न बनाए जा सकते हैं और पीएससी इसीलिए जाना जाता है। तो प्राकृतिक खतरे, प्राकृतिक आपदाएं क्या होती हैं, भूकंप, सुनामी क्या होता है, इन पे संक्षिप्त नोट्स आपके पास हो ताकि एट द टाइम अगर आपसे कोई प्रश्न पूछे तो आप उसी टाइम आंसर कर दें। आपसे पूछे कि भाई बताइए भारत में उष्णकटिबंधीय चक्रवात कहाँ आते हैं या उष्णकटिबंधीय चक्रवात पर टिप्पणी कीजिए, तो ये तो सरल से प्रश्न होंगे, इनके उत्तर अगर आपसे नहीं बन रहे तो दिक्कत वाली बात है। यहाँ से प्रश्न बनने चाहिए क्योंकि सबसे सरल टॉपिक्स मैं आपको बता रहा हूँ। पर्यावरण प्रदूषण पर टिप्पणी कीजिए, पर्यावरण प्रदूषण पर निबंध लिखिए, पर्यावरण प्रदूषण क्या है, वायु प्रदूषण क्या है, ये पूछा जा सकता है। पिछली बार पूछा था जब मेरा मेंस था तो पूछा था कि शहरी बाढ़ के ऊपर टिप्पणी करना थी या शहरी बाढ़ के बारे में निबंध भी पूछा गया था, तो इससे आपके निबंध भी कंप्लीट होंगे, ठीक है। जब ऐसे टॉपिक्स आप पढ़ोगे तो आपका निबंध वाला जो पेपर है वो इससे कंप्लीट होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। जनसंख्या वृद्धि, काफी डिमांड चल रही है जनसंख्या वृद्धि कानून या जनसंख्या के लिए कानून लाने पर, तो यहाँ से प्रश्न बनाया जा सकता है। अभी जनसंख्या क्यों नहीं हो रही ये पूछा जा सकता है कि भाई इतनी गैप हो गई है, जनसंख्या जनगणना क्यों नहीं हो रही है, तो ऐसे प्रश्न बनाए जा सकते हैं। भूगोल की उन्नत तकनीकें, ये जीएसआई जरूर पूछा जाता है। सुदूर संवेदन क्या होता है, सुदूर संवेदन तकनीकें क्या है, भौगोलिक सूचना प्रणाली जीएसआई क्या है, भौगोलिक स्थिति निर्धारण प्रणाली क्या है, ये सारी चीजें पूछी जा सकती है एमपीपीएससी के द्वारा, ठीक है। तो ये बेसिक बेसिक बात है। ये आपका भूगोल वाला प्रश्न पत्र है, भूगोल वाले प्रश्न पत्र में मध्य प्रदेश का भूगोल है, ठीक है। तो इसमें भी बघेलखंड पूछा है, मालवा पूछा है, तो इनके सोर्स नोट्स आपके पास हो तो मैं संक्षिप्त में फटाफट से आपको बता देता हूँ कि जो यूनिट्स है इनके बारे में मैं ये बता रहा हूँ कि यहाँ से प्रश्न आते हैं और कम समय में आप इनको तैयार कर लोगे, ठीक है। सिंचाई हो गया, तापमान हो गया कि मध्य प्रदेश में क्या स्थिति तापमान की रहती है, नर्मदा सोन घाटी है ना, मध्य भारत का पठार हो गया, ये सारी चीजें आपको थोड़ी सी ध्यान रखनी है ताकि आप इन यूनिट्स को अच्छे से कवर कर लो। मैं एक लिस्ट दे दूंगा कि कौन कौन सी यूनिट सरल है या फिर कौन कौन सी, जैसे आप पाठ्यक्रम को पढ़ोगे ना तो आप खुद ब खुद पता चल जाएगा कि कहाँ हमको कम समय लगेगा। जैसे कहाँ लिखा मध्यकालीन भारत, तो क्या पूरा मध्यकालीन भारत पढ़ना है, तो उसको अभी छोड़ दीजिए, है ना, उसको होल्ड कीजिए, इन चीजों पर ध्यान दीजिए जहां से ज्यादा नंबर आएंगे। पता चले भाई साहब आज से पढ़ाई शुरू कर रहे हैं और इतिहास लेके बैठे 25 दिन तक इतिहास पढ़ रहे हैं, रोल गोल हो जाओगे, सब खत्म हो जाएगा मामला, है ना। पीएससी से उसी दिन बाहर है अपन। यहाँ पे ध्यान रखना, ज्योग्राफी एमपी का पूरी यूनिट है, मतलब 30 नंबर 25 नंबर आने ही आने हैं, आंख बंद करके विश्वास कीजिए। आ गई बात समझ, ठीक है। मध्य प्रदेश के भूगोल, मध्य प्रदेश के इतिहास, मध्य प्रदेश की जनजातियां, ये वो टॉपिक है जो 100% आपको नंबर दिलाएंगे। इतिहास बहुत बड़ा है, उसमें गोते लगाने जाओगे तो 25 नंबर के चक्कर में इधर के 100 नंबर छूट जाएंगे, ठीक है, ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। मध्य प्रदेश में भी वही कुछ टॉपिक कॉमन भी होते हैं। ब्लू बुक लिस्ट की बात कर लेते हैं, प्रारंभिक परीक्षा देखो मेंस वाले 2024, मैं फिर कह रहा हूँ ये कुछ टॉपिक ही मैंने बताया, ऐसे सिलेबस में बहुत सारे टॉपिक है, कम से कम 20 यूनिट आपको ऐसी मिलेगी पूरे सिलेबस में, कम से कम, जो आपको अच्छे नंबर दिलवा पाएगी। और वो पहले कर लोगे तो लगभग 400 450 नंबर का वेटेज बनाती है, वहां से आप इसको निकाल पाओगे। अब प्रीलिम्स वाले क्या करें, प्रीलिम्स वाले 10 यूनिट आती है प्रीलिम्स में, पहली आती है प्रारंभिक भारत का इतिहास, तो इसके लिए आप केवल लूसेंट पढ़ें, लूसेंट के अलावा कुछ नहीं पढ़ना है, काम हो जाएगा पहली यूनिट का। सेकेंड यूनिट मध्य प्रदेश इतिहास संस्कृति साहित्य, और तीसरी यूनिट आती है भारत का भूगोल। ठीक, भारत का भूगोल अभी छोड़ दीजिए, मतलब पढ़ना है लेकिन मैं अभी इसकी बात करता हूँ यूनिट नंबर सेकेंड की, मध्य प्रदेश का इतिहास संस्कृति एवं साहित्य। तो एमपी जीके की कोई भी किताब ले लीजिए, चाहे वो पुणेकर हो, चाहे वो परीक्षा धाम हो, चाहे वो महावीर पब्लिकेशन हो, कोई भी किताब हो, आपको एक बुक लेना है, उसमें आपकी यूनिट टेन भी कम, टू भी कंप्लीट हो जाएगी, एक पूरी एमपी की बुक आएगी उसमें टू भी कंप्लीट हो जाएगी, आपके मध्य प्रदेश की यूनिट चार भी कंप्लीट हो जाएगी, और मध्य प्रदेश की आपकी ये पांचवे का पार्ट भी और छठे का पार्ट भी, भी कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि कुल मिला के मध्य प्रदेश की तीन यूनिट आपकी कंप्लीट होगी एक किताब से। वो या तो परीक्षा धाम हो सकती है, वो पुणेकर हो सकती है, वो महा, मैं किसी बुक के बारे में ये नहीं कह रहा हूँ कि ये बुक आपको लेना ही लेना है, आप आपके अनुसार विचार कर सकते हैं। बाकी ये सारी बुक्स जो है काफ़ी अच्छी हैं, इसमें किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है, एरर नहीं है, या एरर होंगे भी तो माइनर से एरर होंगे जो ठीक है, चल जाता है। तो याद रखना, एमपी की कोई एक बुक लोगे तो यूनिट टू कंप्लीट हो जाएगी, यूनिट फोर कंप्लीट हो जाएगी, और पार्ट यूनिट पाँच का पार्ट बी और पार्ट छः का पार्ट बी कंप्लीट हो जाएगा। अब बची भारत के भूगोल की, तो भारत का भूगोल आप किसी भी बुक से पढ़ सकते हैं जिसमें लूसेंट एक बेस्ट बुक है, कुछ नहीं पूछेगा। देखो सिलेबस में लिखा है नदी पहाड़ पर्वत पूछेंगे तो पर्वत सारे पढ़ डालो, नदी पूछेंगे नदी कहाँ से निकलती है, सिलेबस के बाहर नहीं पूछा जाएगा। एमपीपीएससी की सबसे बड़ी विशेषता यही है, सिलेबस के बाहर प्रश्न नहीं आएगा। और सिलेबस इतना डिकोड है हमारे एमपीपीएससी का, पहले तो नहीं होता था, जब हम 2019 के अंदर करते थे तो नहीं होता था इतना डिटेल में। आजकल आपके लिए सुविधा है कि 2019 के बाद का जो सिलेबस आया है 20 वाला, उसमें प्रीलिम्स में वो बता दिया है कि आपसे क्या पूछा जाएगा। अगर उसने लिखा है कि भारत मानसून पर प्रश्न आएंगे तो आप प्रश्न पेपर उठा के देख लीजिए पुराने प्रश्नों को, आपको डेफिनेटली वहां से प्रश्न मिलेंगे। पिछली बार आप अगर उस प्रश्न को ध्यान देंगे तो पूछा गया था कि बताइए मध्य प्रदेश में जो वर्षा होती है वो किस शाखा से ज़्यादा वर्षा होती है, कितना परसेंट वर्षा होती है, स्टेटमेंट के बारे में प्रश्न पूछा जा सकता है। ठीक है, तो भारत के भूगोल से सामान्य से प्रश्न आएंगे, लूसेंट से कवर किए जा सकते हैं। यूट्यूब पे बहुत सारे लोग हैं पढ़ाते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाते हैं। यूट्यूब पे भारत का भूगोल सर्च कीजिए, किसी की पंद्रह घंटे की वीडियो मिलेगी, किसी की दस घंटे की मिलेगी, एक बार एक नज़र देख लीजिए। और ये सब भी नहीं अगर होता है तो इलेवन ट्वेल्थ की एनसीईआरटी पढ़ लीजिए, काम हो जाएगा। ठीक है, अब यूनिट नंबर पांच पर आते हैं, भारत और मध्य प्रदेश की संवैधानिक। तो मध्य प्रदेश की संवैधानिक व्यवस्था में क्या पढ़ना है, राज्यपाल मुख्यमंत्री कौन कौन रहे हैं, कब कब रहे हैं, राष्ट्रपति शासन कितनी बार लगा है, ये संवैधानिक। राज्यपाल की शक्तियां क्या हैं, ये संवैधानिक व्यवस्था होगी। नगर पालिका नगर निगम क्या है, है ना, नगर पंचायत अधिनियम कब आया, तिहत्तरवा चौहत्तरवा संशोधन, ये सारी चीजें पढ़ना है। भारत के बारे में अगर पढ़ना है तो राष्ट्रपति, सुप्रीम कोर्ट, ये सारी चीजें पढ़ना है। लूसेंट से इससे भी कवर कर सकते हैं। लूसेंट एक बहुत बेस्ट बुक है, आप उसको हल्के में न लें। बिना लूसेंट के अगर आप जाएंगे तो थोड़ा सा मुझे लगता है कि दिक्कत होगी। लूसेंट को एक बार पढ़िए यार, एकदम बढ़िया किताब है। Unit seven, one and only परीक्षा धाम काफी है, इनफ है, कोई दिक्कत नहीं, कहीं से कहीं तक आंख बंद करके ले सकते हैं, गारंटी है मेरी। विज्ञान, पर्यावरण और स्वास्थ्य, बहुत कम कंटेंट, बहुत अच्छा कंटेंट, परीक्षा धाम सर बढ़िया देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, यूनिट सेवन। यूनिट एट, मार्केट में जब आपका पेपर होगा, जैसे मान लीजिए मार्च में पेपर होता है, तो कोई ना कोई आपकी एक मैगजीन आ जाएगी छोटी सी, बहुत कम कंटेंट वाली, उसको आप ले लीजिए। निर्माण वाले सर संजय सर निकालते हैं, करंट अफेयर का एक छोटा सा बुकलेट आता है, काफ़ी प्यारा होता है। आपके परीक्षा धाम वाले सर निकालते हैं, सिलेक्शन टॉक वाले सर निकालते हैं, बहुत सारे टीचर्स हैं अपने एमपी में, है ना, दिक्कत है ही नहीं। तो करंट अफेयर के लिए आपको मिल जाएगी मध्य प्रदेश की भी। और इंडिया करंट अफेयर की बात अगर करूँ, ये तो जो मैंने नाम लिए एमपी के लिए हैं। इंडिया करंट अफेयर की बात करूँ तो speedy current affair enough, one and only speedy current affair. और एक एमपी के करंट अफेयर के लिए या तो आप निर्माण आईएएस की करंट अफेयर ले सकते हैं, परीक्षा धाम की करंट अफेयर, सिलेक्शन टॉक की करंट अफेयर, इनमें से कोई एक लेना है, सारी उठा के नहीं लाना, एक, ठीक है। बाकी यूट्यूब पे हम वीडियो डालते रहते हैं तो वहां भी आपको मिल जाएगा। सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी, कंप्यूटर काफी बड़ी यूनिट है, बेस्ट यूनिट है, नंबर कटने वाली यूनिट है, ये बाहर करवा सकती है आपको और बाहर इसमें होते हैं स्टूडेंट्स। तो यूनिट नाइन, ठीक है, दो सजेस्ट कर सकता हूँ मैं आपको, एक परीक्षा धाम और एक निर्माण आईएएस। आप कहोगे सर आप बार बार परीक्षा धाम का नाम ले रहे हो, है ना, तो मैं यहाँ फिर बता दूं कि ये किताबें मैंने पढ़ी हैं, एरर नहीं है, एरर फ्री आप कह सकते हो, दिक्कत नहीं है, प्रश्न ठीक ठाक आ जाते हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चंस दे रखे हैं। निर्माण वाले सर संजय सर ने भी बढ़िया किताबें निकाल रखी यूनिट नाइन के लिए, तो आप वो भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यूनिट टेन, हाल ही में एक नई यूनिट जुड़ी है, मध्य प्रदेश की जनजातियां, है ना, ये प्रारंभिक परीक्षा की है। तो मध्य प्रदेश की जनजातियों के लिए जैसे आपको किताब में बता दी है तो आप पॉज करके देख लीजिएगा, है ना, कि कौन सी किताब का मैंने नाम लिया किस यूनिट में, तो वो आप मंगवा लीजिए। और बिना बिना किताब के नहीं होगी यार तैयारी। आप सोचो कि मैं केवल यूट्यूब से पीएससी प्री निकाल दूं तो असंभव है, ठीक है। नोट्स आपके पास चाहिएंगे, किताबें चाहिएगी, तभी होगा सिलेक्शन। यूनिट टेन, यूनिट टेन नई यूनिट जुड़ी है, जनजातियों से संबंधित है, ठीक है। तो इस जनजाति वाली यूनिट में एक नई आपकी यूनिट है, इसमें सब जनजाति, वैसे तो जो परीक्षा धाम की बुक आप एमपीजीके के लिए लोगे या पुणे कर लोगे उसमें ये मिल जाएगा ये टॉपिक यूनिट टेन, लेकिन एक विशेष रूप से अगर यूनिट अलग से दे दी है तो दस प्रश्न बनते हैं यहाँ से। तो एक किताब मैंने पढ़ी है जनजातियों के ऊपर, सिलेक्शन टॉक नाम से, संदीप सिसोदिया सर नाम है शायद उनका, बढ़िया किताब है, आप उसको ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसमें आपको फोटो के साथ आ, सारी चीजें मिलेगी, आपको क्वेश्चंस मिलेंगे पीछे प्रैक्टिस किए हुए, पीएससी ने जितने भी पेपर में प्रश्न पूछे उन सभी प्रश्नों के उत्तर आपको पीछे मिल जाएंगे। यानी कि अभी तक पीएससी ने जनजाति से रिलेटेड जितने प्रश्न पूछे होंगे अपने सभी पेपर्स में, उनका एक कंबाइन करके सर ने पीछे डाल दिया है। तो किताब के साथ आपको लगभग दो सौ ढाई सौ प्रश्न का बैंक मिलेगा जो जनजाति के होंगे केवल, ठीक है। तो ये भी आप थोड़ा सा ध्यान रखिए। तो ये दस यूनिट आपके प्रीलिम्स की हो गई। दिसंबर 2025 आ, मतलब दिसंबर 2024 में नोटिफिकेशन आएगा, 25 में एग्जाम आयोजित करवाए जाएंगे, तो आप इसकी वो कर सकते हैं, ठीक है। मेंस के बारे में मैंने बता ही दिया, डिस्क्रिप्शन में मैं चीज़ों को डाल दूंगा। मैं फिर कह रहा हूँ, जो जो लाइन मैंने आपको बोली है विशेष रूप से ध्यान रखें, रिटर्न प्रैक्टिस का ध्यान रखें, डेढ़ अक्कल न लगाए, डेढ़ अक्कल मतलब जितना पूछा उतना ही जवाब दे, ठीक है। और जो चीज़ें हैं उसमें आपको इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखना है, पाठ्यक्रम पढ़ना है और उन यूनिट्स को सिलेक्ट कर लेना है जो ज़्यादा नंबर दिलवाने वाली है, ठीक है। यहाँ तक काफ़ी है, काफ़ी वीडियोस या डिमांड की जा रही थी तो मैंने ये वीडियो आपके लिए बनाया। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। आप मुझे perfection academy पर देख सकते हैं और उसके अलावा भी अगर आप की कोई क्वेरी हो, आपका कोई मैसेज हो, कोई ऐसी बात हो जो आप मुझसे करना चाहते हैं तो आप मुझसे ये बात कर सकते हैं, ठीक है सर। जिसमें आप मुझे इंस्टाग्राम पे बता सकते हैं, इंस्टाग्राम पे मेरा अकाउंट है विशु पाटीदार नाम से, विशाल पाटीदार जी आप लिखोगे तो आपको ये मिल जाएगा। perfection academy यूट्यूब चैनल पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहाँ पर मैं ऑफिशियली पढ़ाता हूँ तो आपको वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो इंस्टाग्राम और परफेक्शन के चैनल पे मैं आपको दिखाई देता हूँ। बाकी सारी कोई भी बात हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। टेलीग्राम पर भी विशाल पाटीदार जी नाम से अगर आप टेलीग्राम पे सर्च करेंगे तो वहाँ पर भी मेरा पर्सनल अकाउंट आपका मिल जाएगा। मेंस की बुक लिस्ट मैंने नहीं बताई, तो मेंस की बुक लिस्ट के बारे में आप किसी भी कोचिंग के नोट्स ले सकते हैं, वो निर्माण हो सकता है, आकार हो सकता है, एक कोचिंग के नोट्स ले लीजिए। ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि समय बहुत कम होता है और बहुत कम समय में सिलेक्टिव मटेरियल्स पाना बहुत बड़ी बात होती है। जो गलती हमने की है वो आपको नहीं करना है। किताबें खरीद के लाओगे ना तो किताबों के अंदर क्या होता है, जैसे मान लीजिए आप कोई बहुत बड़ी किताब खरीद के ला गए, मान लीजिए माजिद हुसैन लेकर आ गए, भूगोल की माजिद हुसैन, तो कुछ पॉइंट उसमें होंगे जो आपके काम के होंगे, बाकी चीजें काम की नहीं है। आगे बात समझ में? तो कोई कह दे कि माजिद हुसैन पढ़ लो, कोई कह दे कि कैसी श्रीवास्तव पढ़ लो, कोई कह दे आपसे कि जो है विपिन चंद्रा पढ़ लो या स्पेक्ट्रम पढ़ लो, ये किताबें हैं, बहुत बेस्ट किताबें, यूपीएससी के लिए लोग इसको मंगवाते हैं। लेकिन एमपीपीएससी के अंदर सिलेक्टिव मटेरियल्स आपको चाहिए, तो मैं ये कहूँगा कि अगर आप किसी कोचिंग के नोट्स ले लेते हैं तो काफ़ी बेस्ट होता है। सारे मत लो एक साथ, जीरोक्स ले लो, एक एक दो दो ले लो, अगर पैसे की दिक्कत है तो एक एक दो दो नोट्स ले लो, तो आप ऐसा मंगवा सकते हैं, ठीक है। और सिलेबस आपको कंठस्थ करना है, सिलेबस आपको याद करना है, अगर आप सिलेबस को याद कर लेंगे तो डेफिनेटली आपको फायदा होगा, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। ऐसे ही आपको वीडियोस मिलते रहेंगे। अगर आपको वीडियो सही लगा हो तो आप बिल्कुल अपना फीडबैक देंगे कमेंट सेक्शन के अंदर। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। जय हिंद।